हलो नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका cg job 2.0 पर तो दोस्तों आज का वीडियो होने वाला है cf भरती के संबन में हैं दोस्तों जिसके लिए आज हम पूरी जानकारी इस वीडियो के माधम से देखने वाले हैं बहुंच सारे मेरी वीवर कमेंट करके पूछ रहे था दोस्तों कि यह भरती कब आएगा तो उसके संबन में आज मैं आपको अपडेट दूंगा दोस्तों कि इसका कब आएगा यह वेकेंसी और इसका नोटिफिकेशन कब आपको जारी होकर देखने को मिलेगा क्योंकि जो है पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में देखने को मिलेगा दोस्तों साथ ही इसमें आपको किस प्रकार से आवधन करना होगा क्या फिजिकल होगा क्या उसमें क्राइटेरिया मंगा जाएगा क्या होगा संपूर जानकारी आपको आज की इस वीडियो में मिलेगा दोस्तो तो वीडियो पे जो है अंत तक जरूर बने रहीएगा और वीडियो को जो है बीना skip करे पूरा जरूर देखेगा दोस्तों इसके अलावा अगर आपके मन में और कोई doubt होगा तो आप comment कर सकते हैं तुरंद आपको जो है आपके question का answer यहाँ पे प्राप्त हो जाएगा तो चलिए अब बिना किसी time is के सीधा वीडियो श्टार्ट कर दे हैं दोस्तों तो जैसे कि मैंने बता दिया था कि यह जो CA भरती है वो 36 गड़ पुलिस डिपार्टमेंट के तरफ से यहाँ पे जारी किया जाएगा ठीक है और इसके जो पोस्ट की बात करें तो जो है यह 2789 पदोपड आपको जो है यहाँ पे CA भरती देखने को मिलेगा दोस्तों जोब लोकेशन आपको जो है 36 गड़ में रहेगा ठीक है और इस्टेट गवर्रमेंट जॉब्स ने यहाँ पे रहने वाला है स्टार्टिंग डेट की बात करें तो यहाँ पे बताया गए है कि मई या फिर जून में यहाँ भरती आपको देखने को मिलेगा यानि कि ओफिश्यल वेब साइट में इसका उलोकन आपका कर सकते हैं तो मई जून में यह भरती आपको देखने को मिलेगा ठीक है और इसमें आपको आविधन की अंतिम्तिती की बात करने तो जून तक जो है आपको इसमें समय दिया जाएगा आविधन करने के लिए ओनलाइन माधम से इसमें आपको आविधन करना होगा दोस्तों cgpolice.doe.in के वेबसाइट में विजिट करके ठीक है तो इसमें अब बात करें education qualification की जो तो दोस्तों इसमें आपको दस्वी या फिर बार्वी क्लास जो है क्लियर करना होगा तो अगर आप दस्वी और बार्वी वर्ष नियुनतम और अधिक्तम जो है 30 वर्ष यहाँ पर मंगा जाएगा पर इसकेल की बात करें तो आपको जो है starting जो है 7,520 रुपैस जो है अधिक्तम यहाँ पर आपको 35,000 तक का salary इसमें मिलेगा दोस्तों application fees की बात करें तो इसमें आपको कोई भी application fees नहीं लगने वा दोस्तों उसके बाद आपका document verification होगा देन आपका final merit list यहाँ पर जारी कर दिया जाएगा और जो है आपको इसमें जहाँ पर भी खाली post रहेंगे वहाँ पर आपको post कर दिया जाएगा ठीक है बात करें हम इसमें जो है physical में height वगर रखिया मंगा जाएगा तो height की बात कहने जो है male और female candidate के लिए यहाँ पर दिया गए है कि जो male candidate रहेंगे उनको 168 cm और female candidate को 153 cm यहाँ पर height में मंगा जाएगा criteria इसमें यहीं रखा जाएगा दोस्तों बात करें chest के लिए तो male candidate के लिए 81 cm प्लस 5 cm सीना फुल आकर इसमें लिया जाएगा ठीक है उसके बाद है यहाँ पर हम race की बात करें तो जो है male candidate के लिए यहाँ पर 1500 मीटर इसमें रहेगा ठीक है और जिसको जो है आपको जो है दिये गए समय में इसको complete करना होगा ठीक है दोस्तों उसके बाद imported document की बात करें जब आप इसमें आधरन करते रहेंगे उस समय तो दोस्तों इसमें आपका educational certificate लगेगा photograph signature और जाती निवास और अगर आपके पास sports certificate है तो वो भी आप attach कर सकते हैं ठीक है इन सब document को जो है आप ready करके रखे रहिएगा दोस्तों अगर आपके पास इन में से कोई document नहीं है तो उसको अभी से आप बनवा कर रख लीजे ठीक है तो ये जो है दोस्तों ये भरती आपको देखने को मिलेगा ये तो confirm है तो आप इस पर जो है कोई भी doubt मत रखिए ये भरती आना निश्चित है और आप अपना physical का तैयारी करना चाहते है तो पर निर्भर करता है कि आप किस छेत्र में आपका कमी है तो आप उसको अभी से बिल्ट अप करने के लिए तैयारी स्टार्ट कर दीजे दोस्तों ठीक है तो इसमें जो है अगर कोई और doubt होगा तो आप comment कर सकते हैं दोस्तों आज के लिए यही अपडेट है कि मैं जून में दोस्तों इसी प्रकास है और अपडेट पाने के लिए जो है चोनल को जो है सब्सक्राइब और बेल आइकन को जो ओन जरूर रखे ठीक है दोस्तों तुम मिलते हैं नहीं वीडियो में ना जानकारिकसान धन्माद